तो नमस्कार, आदाब, सत् श्री अकाल, राम राम, खम्मा घणी दोस्तों, मैं रजनी स्वागत करती हूं आपका हमारे चैनल the success में। तो दोस्तों आज के जो आर एस के इंटरव्यू हुए हैं वो दो मेंबर्स के मैंने आपके सामने प्रस्तुत कर दिए हैं। ये थर्ड मेंबर का इंटरव्यू है और नाम है इनका रणबीर जी, बीकानेर से बिलोंग करते हैं ये, और Manju madam का इनका board था। तो आइए देखिए Manju madam किस तरह के क्वेश्चन पूछती है। मेरा भी board जो था वो Manju madam का ही था। मुझे तो बहुत मतलब ईजी वे में, मतलब बहुत ही प्यार से ट्रीट किया था, बहुत ही अच्छे से पूछती हैं, मतलब डराती नहीं है मैम। कई जो मेंबर होते हैं थोड़ा सा हार्डली लेते हैं, लेकिन मैम बड़ी सॉफ्टली इंटरव्यू लेती हैं। तो 21/6/2021 सोमवार को आज इनका इंटरव्यू था। तो सबसे पहले टेंथ कहाँ से की, सेम मेरे से भी ऐसे ही शुरू किया था, और कब की, ट्वेल्थ कहाँ से की, बस मुझे ऐसे बोला था टेंथ को क्या बोलते हैं, मतलब सीनियर कहाँ से की, सेकेंडरी कहाँ से की, इस तरह से पूछते हैं, है ना। मुझे इस तरह से पूछा था, इनको भी शायद इस तरह से ही पूछा होगा। और ट्वेल्थ कहाँ से की और कब की। हनुमानगढ़ व गंगानगर ज़िले, अब ये बीकानेर से हैं लेकिन इनसे पूछ रहा है हनुमानगढ़ व गंगानगर, श्री गंगानगर अलग अलग ज़िले हैं क्या? <laughs> ये भी क्या क्वेश्चन हुआ, मुझे समझ में नहीं आया। ऑफ कोर्स अलग अलग है। फिर बीए 2013 में क्यों की, मतलब इनकी शायद बीए थोड़ी लेट हुई होगी या डिफरेंस होगा, इसलिए इनसे ये क्वेश्चन पूछा गया। फिर एमए 2015 में संस्कृत में किया, क्या आयुर्वेद में संस्कृत उपयोगी है, है ना। तो इन्होंने संस्कृत में एमए किया है, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन इनसे पूछा कि आयुर्वेद जो विषय होता है उसमें संस्कृत उपयोगी है क्या। और D A N C T डेंट आयुर्वेद डिप्लोमा क्या है, मतलब शायद इन्होंने या तो डिप्लोमा किया होगा या फिर संस्कृत की वजह से इनसे क्वेश्चन आए, पता नहीं। आयुर्वेदी और आयुर्वेद और एलोपैथी में क्या डिफरेंस है, ये मैंने कहा था दोस्तों कि रामदेव बाबा वाला मैटर चला था, तो एलोपैथी और आयुर्वेद में अपन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे जब मैंने आपको करंट अफेयर्स पढ़ाया था। और देखिए क्योंकि हमें पता होता है सामने वाला क्या पूछ सकता है, मैंने आपको बार बार कहा था कि जो भी बड़े मुद्दे हैं वो ही पूछे जाएंगे। तो आयुर्वेद और एलोपैथी में अंतर पूछ लिया। फिर आयुर्वेद का मूल सिद्धांत, इनकी या तो हॉबी होगी या फिर ये इस चीज़ से रिलेटेड होंगे, इसलिए इनसे इतने डीप जा रहे हैं। फिर पंचक्रम क्या है ये पूछा। फिर प्रशासन में आने पर आयुर्वेद में क्या, आयुर्वेद का क्या उपयोग करते रहोगे, है ना, कि भाई ठीक है चीज़ ये इस फील्ड से जुड़े हैं, आयुर्वेद से इन्होंने शायद बीए या एमए इसी चीज़ में की है, तो इसलिए इनसे पूछा कि जब आप प्रशासन में आ जाओगे तो आयुर्वेद का उपयोग प्रशासन में कैसे करोगे, आयुर्वेद से आपने क्या सीखा जिसका उपयोग आप प्रशासन में आके करते रहोगे, ये क्वेश्चन पूछा। फिर इनसे पूछा अजमेर की क्या विशेषताएं हैं, मतलब देखिए ये हैं बीकानेर से, कभी इनसे पूछ रहे हैं गंगानगर और हनुमानगढ़, कभी इनसे पूछ रहे हैं बीकानेर। हो सकता है इनके एजुकेशन इन ज़िलों में हुई हो तो पूछ रहे हों, लेकिन बीकानेर तो दोस्तों हमसे पूछ सकते हैं क्योंकि एक तो आरपीएससी का ऑफिस बीकानेर में है और दूसरा बीकानेर मेन भी हो जाता है, तो बीकानेर तो हमसे पूछ सकते हैं। फिर क्या बीकानेर, क्या सॉरी अजमेर की बात कर रही हूँ मैं, अजमेर आरपीएससी का ऑफिस अजमेर में है ना, तो इसलिए आरपीएससी का ऑफिस जहाँ होता है और अजमेर हमारा हृदय स्थल भी है तो पूछते ही हैं।
अजमेर की दो विशेषताएं फिर इनसे पूछी, जब फिर उनसे इन्होंने धार्मिक सहिष्णुता पक्का इसकी विशेषता बताई होगी, because Khwaja Moinuddin Chishti की दरगाह भी वहाँ पे है और पुष्कर जितना बड़ा मंदिर भी ब्रह्मा जी का वहाँ पे है। तो फिर उन्होंने पूछा कि क्या अजमेर में धार्मिक सहिष्णुता आज भी झलकती है, मतलब आपको लगता है क्या रियल में कोई है, ठीक है। तो ऑफ कोर्स उन्होंने सपोर्ट ही किया होगा। अजमेर नाम से कोई दुर्ग है क्या, तो अजयमेरू नाम से दुर्ग है ही दोस्तों, ये इनसे पूछा गया। अब देखिए आप सोच रहे हो कि आप जिस ज़िले के हो उसी ज़िले को तैयार करके जाओ, लेकिन देखिए इनसे बिल्कुल डिफरेंट पूछा गया है ना। ऐसे ही मेरी फ्रेंड के साथ भी हुआ था, वो बिलोंग करती थी सीकर से और उससे सब कुछ जयपुर से पूछा गया। जयपुर का निर्माण कब हुआ था, निर्माण किसने किया था, जयपुर के मुख्य राजाओं के नाम बताइए। अब वो बेचारी ऐसे सोच रही है कि मैं, मैं वो कह रही कि सर मैं बोलना चाहती थी कि sir I am not belong to Jaipur, I am from Sikar, शायद आपको गलत सुन गया। वो लक्ष्मणगढ़ से बिलोंग करती थी, बट उससे सारा उसका इंटरव्यू है जो जयपुर से ही, और जयपुर में भी इजी नहीं, मतलब थोड़ी सी डीप बातें उससे पूछ ली गई थी उनसे। तो कई बार ऐसा होता है दोस्तों, इंटरव्यू किसी भी तरफ मुड़ जाता है, उन लोगों का सामने वाले का मूड होता है, अपन बोल भी नहीं सकते कि सर मैं तो सीकर से हूँ, मैं तो सीकर तैयार करके आई हूँ, मेरे से तो ये पूछिए, लेकिन अब भाई उनकी मर्जी है, पूछ सकते हैं, सिलेबस तो कहीं लिखा नहीं है इंटरव्यू का, है ना। फिर इनसे पूछा गया दोस्तों फिर से, आयुर्वेद में कोरोना का इलाज है क्या आयुर्वेद से, है ना। तो जैसे रामदेव बाबा ने कहा था कि एलोपैथी इलाज नहीं करती है, आयुर्वेद ही करता है, है ना। तो वही क्वेश्चन उसी टाइप से मिलता जुलता क्वेश्चन इनसे पूछा गया। आप दोस्तों यहाँ पे अगर आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछने जा रहे हैं तो किसी भी विवादित मुद्दे का आगे से नाम ना लें। अब रामदेव बाबा वाला मुद्दा है ना, आप आगे से बिल्कुल मत बोलना, चाहे आपसे एलोपैथी आयुर्वेद पूछ रहे ना, तो आप बचने की ही कोशिश करना, उनका नाम मत लेना, because फिर है ना वो अपन फंस जाते हैं कई बार ऐसे विवादित मुद्दों पे, है ना। तो थोड़ा सा इग्नोर करने की कोशिश करना जब तक कि वो आगे से ना पूछें, ठीक है। एलोपैथी कंपाउंडर और आयुर्वेद कंपाउंडर में क्या अंतर है, क्योंकि इनकी मतलब इनका एजुकेशन इसी चीज़ में है, इसलिए इनसे इतना डीप जा रहे हैं। आप डरने की बात नहीं है, हमसे इतना डीप नहीं पूछेंगे। क्या आप अनुभव के साथ आयुर्वेद चिकित्सक बन सकते हैं? तो दोस्तों बन ही सकते हैं, लेकिन डिग्री के अनुभव के साथ डिग्रियां होना भी बहुत ज़रूरी है। आयुर्वेद में रिसर्च हो रहे हैं क्या? कोई दो संस्कृत के श्लोक सुनाओ, because इन्होंने शायद एमए संस्कृत से की है, तो ये पूछा। क्या किसानों द्वारा कृषि बिलों का विरोध करना उनका अधिकार है? तो मैंने कहा था कि पिछली बार के इंटरव्यू में भी कृषि, जब उनको कोई क्वेश्चन नहीं सूझता है ना दोस्तों, तो एक तो एनईपी है ना, न्यू एजुकेशन पॉलिसी, और एक कृषि बिल, जब कोई क्वेश्चन नहीं याद आ रहा होता है तो ये पूछ लेते हैं दो क्वेश्चन। तो पूछ लिया कि भाई विरोध करना जायज़ है क्या, ठीक है, तो ये पूछ लिया। इसके अलावा नाट्य शास्त्र की रचना किसने की थी? शायद भरत मुनि ने की होगी, इन्होंने नाम लिया होगा ना, किसी चीज़ में। राजस्थान के, राजस्थान में किसान आंदोलन की शुरुआत कब हुई और कैसे हुई? हाँ, ये चीज़ ज़रूर पढ़ जाना दोस्तों। जब किसान आंदोलन, देखो ये वर्तमान के तीन बिल तो हम पढ़ते ही हैं, लेकिन इनसे रिलेटेड वर्त जो हमारे शेखावाटी, शेखावाटी छोड़िए, राजस्थान के जो किसान आंदोलन है वो आप प्रिपेयर करके जाना, क्योंकि मैं भी करके गई थी और वो मुझे मतलब मेन इंटरव्यू में तो नहीं पूछा गया, लेकिन मॉक्स में पूछ लिया गया था कि भाई और किसान आंदोलन, राजस्थान के किसान आंदोलन, बिजोलिया किसान आंदोलन, महिलाओं का जो किसान आंदोलन हुआ था, ये सारी चीज़ें राजस्थान वाले पढ़ जाना आप। अठारह सौ कहाँ कहाँ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति राजस्थान में हुई थी ये पूछ लिया, तो हमें केंद्र तो पता होना ही चाहिए ना, नसीराबाद में हुई थी और कहाँ कहाँ हुई थी, तो वो केंद्र हमें पता होने चाहिए, ठीक है। नसीराबाद क्यों प्रसिद्ध है, तो नसीराबाद में छावनी थी, तो इन्होंने भी नसीराबाद का ही नाम लिया होगा, तो फिर नसीराबाद क्यों प्रसिद्ध है ये पूछ लिया। जो हम आंसर देते हैं उन्हीं में से वो क्वेश्चन करते हैं, वो कोई लिख के लाते नहीं है। बहुत रेयर होता है कि दोस्तों वो कॉपी में बना के लाते हैं और हमसे बैक टू बैक पूछते हैं, बहुत कम मेंबर ऐसे होते हैं। बाकी तो हम, और ज़्यादा से ज़्यादा यह होगा भी ना तो एक चेयरमैन जो होगा हमारे बोर्ड का वो ऐसा कर सकता है, बाकी जो तीन मेंबर सदर होते हैं ना वो जो हम जवाब दे रहे होते हैं उन्हीं में से क्वेश्चन तैयार कर लेते हैं। राजस्थान के तीन क्रांतिकारियों के नाम बताइए, तो दोस्तों अभी आप गैस कर पा रहे हो तीन क्रांतिकारियों के नाम, तो रामनारायण चौधरी हो गया, और कौन था, विजय सिंह, विजय सिंह पथिक हो गए, और कौन था, और भी बहुत सारे जो हमारे, जो हमारे ये मतलब बहुत सारे थे। अब मुझे तो रिवाइज़ करे हुए दो महीने हो गए, आप लोग तो अभी पढ़ रहे होंगे, तो आप लोगों को ऐसे दिमाग में आ जाना चाहिए अभी तक, ठीक है। स्नेहन और संवेदन में क्या अंतर है, ये इनके सब्जेक्ट से पूछा गया है। क्या आप तहसीलदार कार्यालय और पुलिस थाने गए हैं कभी, और क्या कारण? तो इनसे पूछा कि भाई कभी गए हो तो गए हो तो कारण बताइए। कोरोना काल में काढ़ा पिलाने गया था। <laughs> इन्होंने बोला कोरोना काल में काढ़ा पिलाने गया था, अच्छा आंसर था इनका। आयुष और एलोपैथी का समन्वय करके कोरोना को मात दी जा सकती है क्या? दोस्तों ऐसे आयुष, आयु, आयुर्वेद, एलोपैथी ये ना वो थोड़े बुजुर्ग मेंबर होते हैं, उनको ना बड़ा मज़ा आता है ऐसे क्वेश्चन में, और वो बेस प्रैक्टिकल क्वेश्चन पूछते रहते हैं। अब मेरे साथ, मेरे साथ पास ना कितने सारे मेल आ रहे हैं, मैम राजस्थान के लिए अपना मैटर सेंड कर दो इंटरव्यू के लिए, है ना, मैम करंट अफेयर्स के लिए मैटर सेंड कर दो। तो दोस्तों स्पेसिफिक मेरे पास में कोई ऐसा मैटर नहीं है, राजस्थान मैंने वहीं से पढ़ी है जो अपन हमेशा से पढ़ते आए हो। अगर आप लोग इंटरव्यू में पहुँचे हो तो आप लोगों के पास कोई सोर्स तो होगा ना जहाँ से आपने राजस्थान पढ़ी है। तो मैं हमेशा आपको बोलती हूँ, मैंने राजस्थान हमेशा लक्ष्य राजस्थान में से ही पढ़ी है, तो मैं वहीं से पढ़ती हूँ। आप लोगों ने अभी नया कुछ मत लीजिए, जिस सोर्स में से पहले पढ़ी है वो ही पढ़ी है, क्योंकि इन लोगों के इंटरव्यू देख के आपको समझ में आ रहा होगा कि वो किताबों में से बहुत ज़्यादा नहीं जाते हैं। और बाय the way चले भी गए थोड़ी सी चीज़ें राजस्थान की संस्कृति में देखो, राजस्थान के त्यौहार हमें याद होने चाहिए, राजस्थान के मेले हमें याद होने चाहिए, राजस्थान के लोक देवता और लोक देवियाँ थोड़े से याद होने चाहिए।
ठीक है। इसके अलावा राजस्थान के थोड़े से किले याद होने चाहिए, खासकर उस एरिया के जिस एरिया से हम बिलोंग करते हैं, और हमारी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, हमारे किसान आंदोलन और हमारे प्रजामंडल आंदोलन, ये बस पाँच छः मोटी मोटी चीज़ें हैं जो हमें थोड़ा याद होना चाहिए। बाकी अगर वो डीप राजस्थान में से पूछेंगे ही नहीं, हंड्रेड परसेंट है, इससे डीप नहीं जाएंगे वो, है ना, यही तक पूछ सकते हैं बस। नसीराबाद तो हमने हज़ारों बार पढ़ा है ना, जब भी राजस्थान पढ़ते हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, इसमें कुछ नया थोड़ी है, इसमें कुछ अलग थोड़ी है। तीन क्रांतिकारियों के नाम बता सकते हैं, जिस तरह से दो तो मैंने अभी बता दिए, जबकि मेरे को तो दो महीने हो गए ना तो या इंटरव्यू दिए हुए। आप लोग अभी पढ़ रहे हो तो आप कर सकते हो ना रिवीजन, इतना इतना थोड़ी कोई भारी होता है। तो आप लोग डरिए मत कि ये चीज़ कहाँ से पढ़े, वो चीज़ न्यूज़पेपर कौन से पढ़े, मैडम ये मेरे पास मेल आ रहे थे। भाई कोई न्यूज़पेपर मत पढ़ो, भास्कर पढ़ो, पत्रिका पढ़ो, हमारे राजस्थान की न्यूज़ तो उसी में आती है, ठीक है। और जो नेशनल न्यूज़ के लिए मैं खुद जो फॉलो करती थी वो था हिंदू का एडिटोरियल सिर्फ, है ना। और तो और वो एडिटोरियल मैं भी हिंदू हिंदी मीडियम क्यों, मुझे कोई ख़ास समझ में आती नहीं है इंग्लिश, तो मैं क्या करती थी, यूट्यूब पे बहुत सारे लोग उसको समझाते हैं रोज़, है ना, एडिटोरियल के वीडियो होते हैं बहुत सारे, तो वो एक वीडियो मैं फॉलो करती थी, तो बस वो एक वीडियो मैं हमेशा देखा करती थी। वही अगर आप लोगों को लगता है नेशनल न्यूज़ पढ़नी है तो वो वहाँ से आप कैरी कर लीजिए, कुछ भी स्पेशल और नया मत पढ़िए, वो भी भास्कर और पत्रिका ही पढ़ के आएंगे। उसके अलावा हाँ, एक अगर आप वो वहाँ जा रहे हो, अजमेर जा रहे हो, तो अजमेर में नवजागरण या दैनिक जागरण, नवजागरण आता है शायद यहाँ पे, तो वो एक पेपर आता है, तो हो सकता है उसमें इक्की दुक्की खबर हमसे डिफरेंट हो, तो अगर आप एक या दो दिन पहले अजमेर जा रहे हो तो वो पेपर मंगवा लीजिए, क्योंकि वो वहाँ अगर रह रहे हैं तो वो वही पेपर पढ़ेंगे, तो हो सकता है उसमें जो खबर हो, बाय the way हमने एक आध खबर ऐसी हो जो हमने ना पढ़ी हो, हमारे पेपर्स में ना आई हो, तो थोड़ा सा दैनिक नवज्योति आता है शायद यहाँ पे, ऐसे कुछ करके आता है अजमेर में, तो वो वाला न्यूज़पेपर आप वहाँ जाके कल का और आज का देख लेना, बस बस इतना सा ही, कुछ बर्डन मत लीजिए, बहुत बेसिक होता है इंटरव्यू। मैं भी ऐसे ही डर रही थी, बट डरने की बात नहीं होती, जब आप दे दोगे तब आपको फील होगा कि कितना बेसिक होता है, ठीक है। और लोगों में आयुर्वेद के प्रति जागरूकता लाने के लिए क्या-क्या प्रयास, अब बताओ, इनमें कोई पढ़ने की थोड़ी ज़रूरत है, ये तो हमारा बेसिक नॉलेज काम आता है। सर मैं पोस्टर लगवाऊंगा, सर मैं सोशल मीडिया के थ्रू कैंपेन चलाऊंगा, सर मैं लोगों के जाके एक्सपेरिमेंट करके दिखाऊंगा, अपनी फैमिली पे ट्राई करके दिखाऊंगा, मोबाइल के थ्रू संदेश भेजूंगा, कोई वीडियो छोटी-छोटी सी क्लिपिंग बना के दिखाऊंगा, है ना, ऐसे ही तो कर सकते हैं अपन। लाइफ टाइम डिजीज़ में आयुर्वेद का क्या योगदान है, ला-, तो लाइफ टाइम डिजीज़ में दोस्तों आयुर्वेद का बहुत सारा योगदान है, योगा मेडिटेशन ये सब करके हम लाइफ टाइम डिजीज़ से बच सकते हैं। योग करना आपकी हॉबी है तो योग की परिभाषा बताइए। आज योग दिवस था तो चार पांच क्वेश्चन और उनसे पूछ लिया, तो लगभग पच्चीस तीस मिनट इनका इंटरव्यू चला और बहुत ही अच्छा और बहुत ही सिंपल सा इंटरव्यू है। ऐसा ही इंटरव्यू आप लोगों का होने वाला है। बस आपको करना ये है कि आपको घबराना बिल्कुल नहीं है। एक दिन पहले तो पढ़ाई बिल्कुल छोड़ देना और आराम से कूल हो जाना।
कि कल वो दिन है जिसका मैंने सालों से इंतज़ार किया था और आज मैं उस दिन में जी रहा हूँ, उस दिन को जीने वाला हूँ। बस ये सोच के सब कुछ भूल के फ्री माइंड से इंटरव्यू दे के जा रहा। बाकी बेस्ट ऑफ लक रणवीर जी, आपके क्वेश्चन भी बड़े शानदार थे और आप उम्मीद है कि बहुत अच्छे नंबरों से और बहुत अच्छी रैंक के साथ आपका सिलेक्शन हो। और all the best guys, all of you जो कल इंटरव्यू दे रहे हैं उनके लिए भी, जिनके आगे इंटरव्यू होने वाले हैं। वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच। अगर ऐसे ही वीडियो आप और देखना चाहते हैं तो बने रहिए द चैनल सक्सेस पे, और प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए ऐसे वीडियोस का तो।